तो आज की इस वीडियो में मैं आप लोगों को बताने वाला हूं कि आप लोग capcut application से प्रोफेशनल video editing कैसे कर सकते हो। जी हाँ भाई लोग, अगर आपको capcut application में ज़रा से भी video editing करना नहीं आता, capcut application के बारे में आप बिल्कुल भी नहीं जानते हो, उससे आपको कैसे अच्छी वीडियो एडिट कर पाओगे, तो यार ये वीडियो को अगर आप एंड तक, शुरू से लेकर एंड तक देख लेते हो तो भाई capcut application में आपको कोई भी ऐसा एक फीचर नहीं मिलेगा जो आप यूज़ ना कर सको। जी हाँ भाई लोग, मैं आज की इस वीडियो में मैं आप लोगों को बताऊँगा A to Z पूरी एडिटिंग के बारे में कि आप लोग अच्छे से प्रोफेशनल वीडियो कैसे एडिट कर सकते हो, प्रोफेशनल शॉर्ट वीडियो कैसे एडिट कर सकते हो, रील्स वगैरह, ताकि आपकी जो वीडियो है वो और अच्छी लगे, एडिट होने के बाद अच्छी लगे और आपकी जो वीडियो है वायरल होने के चांस भी रहते हैं जब आपकी वीडियो अच्छी रहती है। तो capcut application के बारे में आज की इस वीडियो में हम लोग बात करेंगे, उसको कैसे डाउनलोड करना है वो भी बताएंगे और डाउनलोड के साथ साथ वो भी बता देते हैं कि इसमें आपको एडिटिंग कैसे करना है, पूरा ट्यूटोरियल आपको बता देंगे। बस क्या है कि आप लोगों से रिक्वेस्ट है, वीडियो को शुरू से लेकर एंड तक ज़रूर से ज़रूर पूरी देखना। अगर आप पूरी देखोगे तभी आपको समझ में आएगा। उससे पहले यार आप वीडियो को अगर आपने अभी तक लाइक ना करो तो फटाफट वीडियो को लाइक कर देना और चैनल को सब्सक्राइब करके जो बेल आइकन उसको भी प्रेस करके रख लेना, ठीक है। अब हम लोग बात कर लेते हैं capcut application की। तो गाइस capcut application के ऊपर मैं ऑलरेडी 3-4 वीडियो बना चुका हूँ, लेकिन ट्यूटोरियल मैंने किसी को नहीं दिया। मतलब इसमें आप लोगों को मैंने आपको बताया था बैकग्राउंड कैसे चेंज करें, ब्लैक बैकग्राउंड कैसे करें, तो वो तो आ गया था। लेकिन अभी भी बहुत सारे कमेंट आते हैं कि भाई capcut application में ये प्रॉब्लम आ रही, ये प्रॉब्लम आ रही, इसमें हम लोग ये वाली एडिटिंग नहीं कर पा रहे हैं। तो सारी आप लोगों को इस वीडियो में सारी प्रॉब्लम सॉल्व भी हो जाएंगे, तो बस वीडियो में एंड तक बने रहना। जो हमारा capcut application है ये हमारे Telegram channel पर मिल जाएगा। जैसे ही आप हमारे Telegram channel जो कि लिंक है डिस्क्रिप्शन बॉक्स में, वहाँ से क्लिक करोगे, हमारे Telegram channel पर ज्वाइन हो जाओ, वहाँ पर मैं capcut application की लिंक डाल दूंगा, ठीक है। तो capcut application आपको डाउनलोड कर लेना है। डाउनलोड करने के बाद जब आप इस एप्लीकेशन को पहली बार ओपन करोगे तो कुछ इस तरीके का इंटरफेस आएगा। उसके बाद ऊपर आपको न्यू प्रोजेक्ट का ऑप्शन दिखेगा, इसके ऊपर आपको क्लिक कर देना है। उसके बाद यहाँ से आपको वो वाली वीडियो को सिलेक्ट करना होता है जिस भी वीडियो की आप एडिटिंग करना चाहते हो। तो जैसे कि मेरे पास ये वाली अभी फ़िलहाल एक वीडियो है, इसको मैंने क्लिक करा, उसके बाद ऐड के ऊपर क्लिक कर दिया। ये हम लोगों की ये जो वीडियो है ये ऐड हो गई। आप यहाँ पे देख सकते हो ये वीडियो ऐड हो गई। सबसे पहले मैं जो इसकी ऑडियो को म्यूट कर देता हूँ, नहीं तो यार कॉपीराइट के कारण जो कि, ठीक है। तो यहाँ पर मैं सबसे पहले इसकी ऑडियो को मैंने म्यूट कर दिया। आप एक बार वीडियो देख सकते हो, ठीक है। ये वीडियो है। अब जैसे कि मेरी वीडियो शॉर्ट वीडियो मैंने बनाकर एडिटिंग करके डाउनलोड करी है, ठीक है। अब मैं आपको बताता हूँ इसमें आपको एडिटिंग कैसे करना है। जैसे कि होता क्या है, आप लोग पहले वीडियो शूट कर लेते हो तो आपको एडिटिंग में क्या सबसे पहले करने की ज़रूरत पड़ती है, वो करने की पड़ती है कट की। मतलब आगे का जो पार्ट है वो आपका ख़राब हो गया, या फिर आपने ट्राइपॉड में मोबाइल लगाया, वीडियो को प्ले कर दिया, उसके बाद आप पीछे आए वीडियो बनाई, तो आगे का पार्ट जो कि रिमूव करना होता है। तो यहाँ पर आपको जाना है जहाँ से आपकी एग्जैक्ट वीडियो शुरू हो रही है, सॉन्ग शुरू हो रहा है, वहाँ पर आपको वीडियो को पॉज कर देना है, मतलब रोक देना है। ये जो लाइन है वाइट वाइट। उसके बाद यहाँ पे आपको एक ऑप्शन दिखेगा स्प्लिट का। पहला ऑप्शन है स्प्लिट का, स्प्लिट के ऊपर आपको क्लिक कर देना है। ये आपका पार्ट हो गया एक अलग। उसके बाद एंड में आपका जहाँ तक सॉन्ग है, जहाँ तक आपकी वीडियो है, वहाँ पर आपको स्टॉप कर देना है। उसके बाद जैसे कि ये एक बेकार पार्ट है तो यहाँ पर भी स्प्लिट कर देना है।
इतना काम हो गया। उसके बाद एंड वाला जो आपने कट करा है वो यहाँ पर से आपको डिलीट कर देना है। ये एंडिंग आएगा, इसको भी आपको डिलीट कर देना है, लोगो हट जाएगा। और यहाँ पर स्टार्टिंग वाला भी आपको डिलीट कर देना है। अब क्या बचती है, ये आपकी बचती है मेन वीडियो, ठीक है। मेन वीडियो बच गई, जहाँ से आपने सॉन्ग शुरू करा जहाँ तक आपकी वीडियो है, मतलब जितने भी सेकंड की, तो देख सकते हो मेरे 13 सेकंड की ये वीडियो है, ठीक है। अब आपको यहाँ पे इसमें सबसे पहले जो करना है वो करना है कलरिंग। मतलब कलरिंग कैसे, यहाँ पर स्प्लिट हो गया। अगर आप इसमें स्लो मोशन लगाना चाहते हो तो स्लो मोशन कैसे लगेगा वो भी बताएंगे, तो बस वीडियो में एंड तक बने रहो। सबसे पहले यहाँ पर आपको क्या करना है, यहाँ पर आपको करना है, यहाँ पर आपको जाना है एडजस्ट पे। सबसे पहले एडजस्ट पे जाने के बाद ब्राइटनेस वगैरह आपको देख लेना है अच्छे से। आपकी जो जहाँ अगर आपकी वीडियो की ब्राइटनेस कम हो तो आप यहाँ से बढ़ा सकते हो, अगर बड़ी हो तो हल्की सी आप कम कर सकते हो। उसके बाद कॉन्ट्रास्ट में जाके यहाँ से भी आप अपने हिसाब से कम ज़्यादा कर सकते हो। तो जैसे कि मैंने देख लिया, इस तरीके से कर लिया। सैचुरेशन में जाके यहाँ से आप बढ़ा सकते हो अपने, जो कि देख सकते हो वीडियो में जो कि क्या इफेक्ट पड़ रहा। उसके बाद इस वाले में जाना है और यहाँ पर भी आप देख सकते हो कम ज़्यादा कर सकते हो। उसके बाद यहाँ पर आपको बहुत सारे ऑप्शन मिलेंगे, यहाँ पर आप कम ज़्यादा अपने हिसाब से जहाँ से आपको वीडियो आपकी परफेक्ट लगे वहाँ पर आपको स्टॉप कर देना है। तो इसको मैं फुल कर देता हूँ ये, क्योंकि ये मुझे ज़्यादा अच्छा लगता है। उसके बाद ये भी मैंने जो कि इतना ही रखता हूँ, ठीक है, इतना मैंने कर लिया। उसके बाद इस तरीके से मैंने देख सकते हो वीडियो बना ली। उसके बाद एडजस्टमेंट हो गया। उसके बाद आपको जाना है सबसे पहले फ़िल्टर पे। फ़िल्टर पे जाने के बाद यहाँ पर आपको फ़िल्टर मिल जाते हैं। अभी मेरा जो कि नेट बंद है इसलिए आ नहीं रहा, नो इंटरनेट कनेक्शन। जब नेट होगा तो आ जाएगा। फ़िल्टर भी आप लगा सकते हो, वरना फ़िल्टर तो आप इंस्टाग्राम से भी लगा सकते हो, कोई ज़रूरी नहीं है यहाँ पर, ठीक है। उसके बाद यहाँ पर इतना काम होने के बाद आपको करना क्या है, यहाँ पर इतना काम हो गया सबसे पहले। उसके बाद यहाँ पे आपको फिर से वीडियो के ऊपर क्लिक करना है। अब जैसे आपको एंड में स्लो मोशन लगाना है, ठीक है, तो स्लो मोशन के लिए जाना है, फिर से आपको वीडियो के ऊपर क्लिक कर देना है, स्प्लिट के ऊपर क्लिक कर देना है। अब ये जो आपका पार्ट बचा ना, इसके ऊपर क्लिक करना है। स्पीड का ऑप्शन दिख रहा है सेकंड वाला, स्पीड के ऊपर क्लिक करना है। नॉर्मल करना है कि नॉर्मल मुझे करना है, तो इसके ऊपर जाकर थोड़ी सी आप इसको जो कि स्पीड है इसकी आप यहाँ पर थोड़ी सी स्पीड यहाँ पर बढ़ा दो। यहाँ पर आप देख सकते हो 1x रखोगे तब भी ठीक है, लेकिन आप यहाँ से इतनी थोड़ी सी बढ़ा दो। अब आप यहाँ पे देख सकते हो। अब मैं आपको एक वीडियो एक बार प्ले करके दिखा देता हूँ। तो आप यहाँ पे देख सकते हो कितना बढ़िया जो कि स्लो मोशन है। स्लो मोशन फास्ट मोशन आप अपने हिसाब से कर सकते हो, कम ज़्यादा अपने हिसाब से कर सकते हो। ये मैंने लग रहा है ज़्यादा कर दिया तो मैं इसको कम कर देता हूँ, ठीक है। तो यहाँ पर मैंने इसको अगर आप कम कर देंगे तो ये आप देख सकते हो बिल्कुल जो कि फास्ट मोशन हो गया। अगर आप स्लो मोशन करेंगे तो इतना हो गया। तो आप यहाँ पे देख सकते हो 0.5x रखा करो तो ज़्यादा, 0.5x से मतलब कम ना रखा करो, बस इतना रखोगे तो इतना एकदम परफेक्ट स्लो मोशन बनेगा। 0.5x रखोगे तो आपकी जो वीडियो है वो फंसेगी भी नहीं और एकदम परफेक्ट होगा। तो आप यहाँ पे देख सकते हो, ठीक है। उसके बाद इतना काम हो गया, स्लो मोशन का मैंने बता दिया। उसके बाद आपको करना क्या है, यहाँ पर आपको जाना है इफेक्ट पे। इफेक्ट पे जाने के बाद यहाँ पर मेन चीज़ आती है इफेक्ट की। जैसे आपको यहाँ पर इफेक्ट लगाना है तो यहाँ पर इफेक्ट कैसे लगाना है, यहाँ पर आपको वीडियो के ऊपर क्लिक कर देना है। जैसे कि आपको बीच में कहीं पर इफेक्ट लगाना है, यहाँ पर इफेक्ट लगाना है। उसके बाद फिर से मैं कट कर देता हूँ। अब यहाँ पर मुझे इफेक्ट लगाना है तो इसके ऊपर मैंने क्लिक करा, इफेक्ट लगाना है तो इफेक्ट के ऊपर मैंने क्लिक करा, वीडियो इफेक्ट पे गई। यहाँ पर आपको बहुत सारे इफेक्ट वगैरह भी मिल जाएंगे। बॉडी यहाँ पर पर जाओगे तो यहाँ पर भी आपको इफेक्ट मिल जाएंगे। अभी मेरा नो इंटरनेट कनेक्शन है, ठीक है। यहाँ पर आपको इफेक्ट लगा लेना। इफेक्ट अगर आप नहीं लगाना चाहते हो तो नहीं भी लगा सकते हो, कोई प्रॉब्लम नहीं है। उसके बाद एडजस्ट का मैंने बता दिया। उसके बाद अगर आप यहाँ पे कुछ वीडियो में अपना लिखना चाहो तो लिख सकते हो, उसके लिए भी यहाँ पर ऑप्शन दिया है टेक्स्ट का। अगर आप यहाँ से आइडियो को ऐड करना चाहो तो यहाँ से भी आइडियो को भी ऐड कर सकते हो। इफेक्ट भी यहाँ पर भी आपको मिल जाते हैं जो कि, ठीक है। उसके बाद आइडियो को ऐड करने के बाद यहाँ पर इतना काम होने के बाद फिर से आपको वीडियो के ऊपर प्ले करना है। उसके बाद एनिमेशन देना चाहो तो एनिमेशन भी दे सकते हो। उसके बाद यहाँ पर आपको ऑप्शन क्या मिल जाता है, एक्सट्रैक्ट आइडियो। एक्सट्रैक्ट आइडियो का मतलब क्या है, जो आपकी वीडियो में जो आइडियो है उसको आप लोग बाहर निकालना चाहो तो निकाल सकते हो, ठीक है। उसके बाद फिल्टर का मैंने बता दिया, एडिट के ऊपर जाना है। यहाँ पर आप क्या है कि रोटेट कर सकते हो, तो आप यहाँ पर देख सकते हो इस तरीके से रोटेट कर सकते हो। तो मुझे अभी रोटेट करना नहीं। उसके बाद यहाँ पर जाओगे, यहाँ पर होता क्या है कि इसको मैं सबसे पहले खुल जाने देता हूँ, ठीक है। यहाँ पर होता क्या है कि आप लोग अपनी जो कि फेस पर जो कि ब्राइटनेस वगैरह है उसको कम ज़्यादा कर सकते हो, गोरा मतलब कर सकते हो, आप लोग समझ ही गए होगे, ठीक है। उसके बाद यहाँ पे आपको मास्क वाला ऑप्शन मिल जाता है। ये भी मेरे ख्याल से इंटरनेट से ही चलेगा, जो कि थोड़ा सा जो कि वो हो रहा है, मेरा इंटरनेट बंद है इसलिए थोड़ा नेट बहुत ख़राब है यहाँ पर। तो यहाँ पर आप देख सकते हो इंटरनेट की वजह से। क्रोमा की में जाओगे, क्रोमा की में क्या है कि सबसे पहले जो मैंने आपको बताया था प्लस वाला आइकन है, प्लस वाले आइकन पे आपको नहीं जाना, वहाँ पर आपको एक बैकग्राउंड को ले लेना है। उसके बाद आपको वीडियो को ऐड करना है। वीडियो का जो क्रोमा की है उसको यहाँ से आप हटा सकते हो। जैसे कि आप यहाँ पे देख सकते हो ये कलर अगर आप हटाना चाहो तो हटा सकते हो। इसको आपको करना क्या है, क्रोमा की आप जब आप पीछे बैकग्राउंड लगाओगे ना तभी क्रोमा की होगा। ऐसे ज़्यादातर आप यहाँ पे देख सकते हो इस तरीके का हो जाएगा, मतलब अभी ब्लैक ब्लैक आ रहा है। अगर आप पीछे बैकग्राउंड को ऐसे लगा दोगे तो बैकग्राउंड आ जाएगा, ठीक है। यहाँ पर आपको सबसे पहले बैकग्राउंड को चूज़ कर लेना होता है, इस तरीके से कर लेना होता है। बैकग्राउंड आपको सबसे पहले ऐड कर लेना होगा सबसे पहले। अभी मैं आपको एक बार और बता दूंगा तो आप लोग कंफ्यूज नहीं होगे, ठीक है। उसके बाद इस तरीके से हो गया। उसके बाद यहाँ पर आपको बहुत सारे ऑप्शन मिलते हैं, फ्रीज का मिलता है, ग्राफिक्स का मिलता है। इसके ऊपर जाओगे तो यहाँ पर ग्राफिक्स वगैरह भी बहुत सारे मिल जाते हैं। और यहाँ पर कॉपी है, वॉइस इफेक्ट है, मतलब वॉइस इफेक्ट देना चाहो, ओपेसिटी, आप इसकी ओपेसिटी कम ज़्यादा कर सकते हो। और यहाँ पर रिप्लेस है, रिप्लेस का मतलब कॉपी, जो कि इसको चेंज करना चाहो तो कर सकते हो बीच वाले पार्ट को। ओवरले है, क्रोमा की है, मार्क्स है, और यहाँ पर एडजस्ट है, फिल्टर है, एडिट है, एक्सट्रैक्ट आइडियो है, रिमूव बैकग्राउंड है, मतलब बैकग्राउंड रिमूव करना चाहो रिमूव बैकग्राउंड के ऊपर क्लिक करो। यहाँ पर आप देख सकते हो ऊपर रिमूव बैकग्राउंड चल रहा है, 1% 2% चलेगा, 100 जब तक हो जाएंगे जब आपका रिमूव बैकग्राउंड हो जाएगा। तो अभी मुझे करना नहीं है तो इसको मैं कट कर देता हूँ। इस तरीके से एनिमेशन है, वैल्यू है आप अपनी आइडियो की, जो कि बन कम ज़्यादा कर सकते हो, जो कि अपनी जो कि वीडियो है उसकी आइडियो को कम ज़्यादा कर सकते हो, मतलब सॉन्ग उसको कम ज़्यादा कर सकते हो। इतना काम हो गया। उसके बाद आपको एक्सपोर्ट करना रहता है वीडियो, तो ऊपर आपको यहाँ पर गलती कर देते हो तो यहाँ पर आपको जाना है, यहाँ पर देखते हो 1080p पे लिखा है, यहाँ पर आपको इसको फुल कर देना है, फ्रेम रेट को भी फुल कर देना है। अगर आपका मोबाइल अच्छा है तो आप फ्रेम रेट को भी फुल कर दो। उसके बाद उसके बगल में डाउनलोड का ऑप्शन है, इसके ऊपर आपको क्लिक कर देना है। इस वाले डाउनलोड के ऑप्शन के ऊपर आप जब क्लिक कर दोगे तो आपका जो वीडियो है वो एक्सपोर्ट हो जाएगा। एक्सपोर्ट होने के बाद क्या है कि एक्सपोर्ट होने के बाद आपका जो वीडियो है डायरेक्ट गैलरी में पहुंच जाएगा। तो देख सकते हो एक्सपोर्टिंग होने लगा। एक्सपोर्ट होने के बाद गैलरी में डायरेक्ट पहुंच जाएगा।
आपकी जो वीडियो है एकदम परफेक्ट हो जाएगी। अगर आप इससे फ़िल्टर नहीं लगाओगे तब भी काम चल जाएगा, फ़िल्टर ना लगाओ तो आप इंस्टाग्राम से भी फ़िल्टर लगा सकते हो। तो इससे आप लोग काफ़ी अच्छी एडिटिंग कर सकते हो। मुझे उम्मीद है मैंने आप लोगों को शॉर्ट शॉर्ट में जो कि पूरे फंक्शन पूरे फीचर्स के बारे में बता दिया। अगर आपको समझ में आया हो पूरी अच्छी तरीके से तो यार एक लाइक ज़रूर कर देना, और चैनल पर नए हो तो यार सब्सक्राइब करके जो बेल आइकन उसको भी प्रेस कर लेना। तो यार बाय।